पूचित किया जाता है कि जिनाथ 13 और इसकों किसानों दोरा पन्मों गोड़ेकर से हबर दिल्ली जाये का वहार किया है नमस्कार मैं हूँ प्रवेण गोतम दोस्तों दिखावे और प्रतीक की राजनिती का कमाल देखी एक तरफ पियम मोदी, चोधी चर्ण सिंग और MS स्वामिनाथन को भारत अतन देने का एलान कर किसानों के सम्मान का दावा करते हैं लेकिन दूसी तरफ किसानों के स्वागत में एक बारत्फिस सडकों पर कीले बिशाई जा रही है गाउं गाउं जाकर पुलिस जो अनाउस्मेंट कर रही है वो सवाल उठाता है कि क्या अपने हक के लिए आवाज उठाना भी अपराद हो गया है क्या मोदी सरकार को उसके वादे याद दिलाना भी अपराद हो गया है पुलिस की अनाउस्मेंट का वो वीडियो भी आपको आगे दिखाएंगे पहले ज़रा ये कीलो वाला मनजर देखिए आपको किसान आलोंद की यादे ताजा हो जाएंगी एक बार फिर सडकों पर कीले बिचाए जा रही है ये हरियाना की सडके हैं जहां किसान दिल्ली ना पहुंच सके इसके लिए सडकों पर बेरिकेटिंग की जा रही है कीले बिचाए जा रही है खुदाए की जा रही है ताकि किसानों के ट्रैक्टर यहां से न गुजर सके दिल्ली ना पहुंच सके क्योंकि 13 फरवरी को किसानों ने दिल्ली पहुँचने का एलान किया है, आफवान किया है और किसानों को रोकने के लिए और किस तरह के हत्कंडे अपनाय जा रहे है बरिश पत्रकार मंदीप पुनिया ने एक वीडियो शेर किया है जरा वो भी देखा जाए मंदीप पुनिया ने वीडियो शेर किया है जिसमें पुलिस गाउं गाउं जाकर लाउड स्पीकर लगाकर क्या अनाउस्मेट कर रही है किस तरह गाउं के किसानों को धंकाया जा रहा है जरा देखिए तो लाउड स्पीकर लगाकर किस तरह की धंकिया दी जा रही है कि अगर आप किसान अन्दोन में शामिल होंगे तो आपके खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी आपका पासपोर्ट रद कर दिया जाएगा आपका ट्रैक्टर सीज किया जा सकता है इस तरह की धंकी लाउड स्पीकर लगाकर गाओं गाओं में दी जा रही है तो खासकर जैंग चोधी जैसे नेता ये अनाउस्मेंट्स सुनकर क्या ये बोल पाएंगे कि क्या वाकई ये वो सरकार है जो चोधी चर्ण सिंग के रास्ते पर चल रही है जिसमें चोधी चर्ण सिंग की जलक दिखती है जैन चोधी जैसे पल्टी मारने वाले नेताओं को दोस्तों पुलिस की एनाउस्मेंट सवाल उठाती है कि क्या किसान गांधिवादी तरीके से आंदोलन भी नहीं कर सकते मोधी सरकार को उसके बादे याद नहीं दिला सकते इसे लेकर कॉंग्रिस प्रवक्ता अलका लांबा क्या कहती है अलका लामा कहती है कि क्या भारत में अब भी लोक्तंत्र लागू है इन तस्वीरों को देखकर नहीं लगता कितनी शर्मनाक बात है कि ये धमकियां अंदाताओं को दी जा रही है अपरादियों को नहीं क्या किसान अंदोलन को कुचलने के लिए इस हद तक गिरेगी किसान विरोधी सरकार ये अलका लामाने सवाल उठाया है और ये सवाल भी उठता है कि क्या किसान गांदीवादी तरीके से मोधी सरकार को उसके बादे याद नहीं दिला सकते किसान आकिरकार दोबारा क्यों आंदोलन करने को मजबूर हैं किसान नेता अभिमन्यू कोहार का ये वीडियो देखी क्या कहते हैं अभिमन्यू जरा सुना जाए किसान भाईयों आजजोड के प्रार्थना है 13 फरवरी के दिल्ली कूच की पूरी तैयारी है आर पार की आपा लड़ाई लड़ेंगे हाथ जोड के विंती है जिस किसान भाई को ये लगता है कि किसानों के लिए MSP का गारंटी कानून जरूरी है लखिमपुर खिरी के गायल और शहीद किसानों को न्याई दिलाना जरूरी है स्वामी नाथन आयोग की रिपोर्ट लागू कराना जरूरी है किसानों के मजदूरों की कर्ज माफी जरूरी है 2013 का बोमिय दिग्रण कानून दोबरा से लागू कराना जरूरी है वो तमाम किसान साथी अपने ट्रेक्टर लेकर तेरा प्रवदियारे दिली कूच में शामिल हो है या मारी फसल और नसल और अगली पिड़ी को बचाने के लडाई है आपसे हाथ जोड के प्रार्थना है तीन बॉडर तै किये गए है शंबू बॉडर, खनोरी बॉडर, डबवाली बॉडर जो शंबू बॉडर के आसपास के रिगना के जिले है अमबाडा हो गया, करनाल हो गया, कुरुखितर हो गया वो सारे साथी तेरा तारीक को सुब है शंबू बॉडर पहुंच है जो खनोरी बॉर्टर के आसपास के जिले हैं जीन्द और कैथल वे तमाम साथी तेरा तारीक को सुब है खनोरी वाले बॉर्टर पर पहुंचे हैं और जो डबवाली के आसपास के फत्याबाद के सिरसा के जो साथी हैं वो डबवाली वाले बॉर्टर पर तेरा तारीक को जार रहें आपको सई समय पे सई सूचना मिल जाएगी ट्रेक्टरों की पूरी तयारी रखो जैसे जैसे काफिला पीछे से आएगा हर गाउं से सेक्ड़ों की संख्या में ट्रेक्टर उसमें जुड़ने चाहिए मेरी प्रार्थना है सारे भाईयों से आज जोड के किसी भी क किसान भाई का ट्रेक्टर तेरा तारिक को अपने घर में नहीं खड़ा रहाना चीए जिन्दा जमीर वाले लोग और जमीन वाले लोगों का ट्रेक्टर सड़कों पे होना चीए यह हो सकता यह संभाव है कि सरकार अभी एक दो दिन में इंटरनेट भी बंद कर दे फोन के म आध्यम से आप सबसे संपर्क होता रहेगा तमाम सातियों से आज जोड के विंति हैं इन बात पर गौर करें आंदोलन को पूरा शांति पूर्ण रखना है तमाम बेरिकेट हटा कि आप दिल्ली जरूर जाएंगे तेरा फ्रवरी को जय जवान जय किसान तो किसान नेता कहत जाएगा क्योंकि चुनाव नजदिक आ गये हैं तो पूरा इकोसिस्टम इस बात को लेकर किसानों पर सवाल उठाएगा कि देखिए चुनाव को लेकर मोदी सरकार को ब्लैक मेल किया जा रहा है इस मूल मुद्दे पर बात नहीं की जाएगी कि जो किसानों से वादे किये थे आंदोलन खत्म करते वक्त उन वादों का क्या हुआ क्या चोदी चर्ण सिंग और मस्वामी नातन को भारत अतन का एलान करके ही किसानों के सारे मुद्दों का समाधान हो गया पीएम मोधी कहते हैं कि MSP थी MSP है और MSP रहेगी तो आकिरकार इसको लेकर कानून बनाने में समस्या क्या है सरकार को इस साधान से सवाल का जवाब देना चाहिए किसानों की जो दूसरी मांगे हैं उन पर कारवाही करनी चाहिए क्या कोई मीडिया चैनल किसानों के इन मुद्दों पर सरकार से सवाल कर पाएगा कि इतना समय बीट गया किसान अंदोलन के वक्त जो वादे किये गए थे सरकार आपने पूरे क्यों नहीं किये बल्कि कहा जाएगा कि देखिए पीम मोधी तो किसानों का इतना सम्मान करते हैं कि चोधी चर्ण सिंग को एमेस स्वामी नाथन को भारत रतन दे दिया फिर भी ये विपक्षी पार्टियों के एजेंट एक बार फिर दिल्ली पहुँच गए हैं तरह तरह से एक बार फिर किसानों को बदनाम किया जाएगा मोधी सरकार इस खेल को बकायदा समझ गई है कि पबलिक को मुर्क बनाना आसान है जो दिखावे वाली राज़िती है जो पतीक वाली राज़िती है उसके आधार पर मूल मुद्दो को दरकिनार करके भी किसान हितैशी बना जा सकता है मोधी सरकार इस बात को बखू भी समझ गई है कि हमारे देश की पबलिक बार बार किसी आंदोलन पर बोर हो जाती है जैसे पहले खिलारियों ने आंदोलन किया तो उस वक्त शिरुवात में साथ दिया दोबारा आंदोलन पर बैठे तो कहा कि ये लोग लाज़िती कर रहे हैं अब किसान भी दोबारा आंदोलन करने आएंगे तो एक बार फिर वही खेल किसानों के साथ दोहराय जाएगा लोगतंत्र की मर्यादा के खिलाफ है आप किसानों को रोकने के लिए इस सारी तकडम बाजी पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में प्रिराइज जरूर दें क्या मोधी सरकार ने किसानों से किये वादे पूरे किये हैं या सम्मान की राज़िती के बहाने मूल मुद्दो को भुलाया जा रहा है कमेंट बॉक्स में प्रिराइज जरूर दें अगर आप हमारी पत्रकारता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के अप्शन का इस्तमाल करें वीडियो को लाइक करें चलको सब्सक्राइब करें नमस्कार